आप देख रहे हैं कैसन 24 नियोज पलपल की खबर जांदगीर जीले के सीरुनेरान चेतर में रहने वाले कोटवार इन दिनों काफी बूरे दौर से गुजर रहे हैं एक तो उनका वेतन महज 2250 रुपा है तो वहीं पिछले आट महा से वेतन भी नहीं मिला जिससे उनकी आर्थिक दसा खराब हो गई है आर्थिक परिसानियों से जुझ रहे कोटवार तहसील कारेला पहुचे और प्रदर्सन किया मिडिया से चर्च करते हुए उन्होंने अपना दर्द सुनाया कोटवारों का कहना है कि अंग्रेजों के जमाने से वे अपने दाईतों का निर्वहन बेता धंग से करते हा रहे हैं लेकिन वेतान में बढ़ोत्री के लिए किसी भी सरकार निफ्रियास नहीं किया कोटवारों ने प्रशासन से उनके लंबित वेतान का भुक्तान जल्स जल्स करने की मांग किये हैं नहीं तो उन्होंने उग्राब्रदसन करने का मन बनाया है मतलब बेतन अप्राप्ता है बेचारा गरीब लोग साड़े बाइस सुर्फे मुझता जिया अपन कैसे होगा कितने लोग पूरा सभी कोटवारों का सिवुरे अंट तसील मतलब नवकर तसील के सब कर दूखा हुआ तो क्या कुछ अब इतना मतलब कल के निक्ति हुआ अंगा नुबाड़ी यह अगरा रगा उनको बेतन मतलब 10-15 जाद कर दिया बीगा तित्ते ब्रीटिस जमाने से कोटवारी करते आ अब इसका बेतन मतलब अभी ताड़े 22-256 महिना से आप राप्ता है बेचारे लोग क्या करेंगे बताओ तो खेती में लगाएंगे क्या लगाएंगे तो आप कुछ एक करेंगे जी करेंगे तेक है के मतलब इत्य वरसे चोवन बिभा का काम करता है फिर भी मतलब गाह में कुछ भी होता है कोई मर जाता है फिर भी कोटवार हमेशा उपसीत रहता है जो 20 घंटा ड्यूटी करता है उसका 2250 रुप में जियो नपन होगा क्या सब्सक्राइब करता हूं कि कोटवार के प्रती ध्यान दिया जाए और करका स्वीपर पाधुआ उसका दस पंदह जार बेतन कर दिया गया विए तो 1929 चे मतलब कोटवार पदस्त है फिर भी उसका मतलब 2250 रुप्या है यह दुर्भाग के की बात है जो हुता है सरकार करता हूं चाहे जो भी सरकार हो भूपेश सरकार हो चाहे गांग्रेश के सरकार हो चाहे बेज़ीपी के सरकार हो यह जिल्या दीश महोदेश नियदन करता हूं आप आठ महिना से मतलब बेतन अर्प आपता है किर्पा करके उस बेतन को दिलाने के किर्पा करें आप ताहनुवुती प्रितक्त निवेदन करते हैं तुई पर को पत को मतलब दस से पंदा हजार कर दिया बाइस पचास रुपिया में कोटवार के कैसे गुजारा होगा धन्यवाद आपके लिए पीरो रिपोर्ट के एसन प्रेंटिफोर न्यूज